हीरो की न्यू डेस्टिनी 125 और HONDA Activa 125 में कौन सी स्कूटर बेस्ट? जाने इंजन, पावर और अन्य फीचर्स। हीरो मोटोकॉर्प ने तकरीबन छह सालों के बाद कोई बड़ा अपडेट करते हुए मशहूर स्कूटर HERO DESTINI 125 को लॉन्च कर दिया है। ये मॉडल कई बड़े बदलाव के साथ पेश हुई है। ध्यान रहे, कंपनी की तरफ से अभी इस मॉडल की कीमत की जानकारी नहीं दी गई है। अगर आप आने वाले फेस्टिवल सीजन में हीरो न्यू डेस्टिनी 125 और HONDA Activa 125 मॉडल में कौन सी स्कूटर खरीदे, इस बात को लेकर के बहुत अधिक कंफ्यूजन में है, तो आज हम आपके इस कंफ्यूजन को दूर कर देंगे। जी हाँ, इस आर्टिकल में हम इन दोनों स्कूटर मॉडल का आपस में तुलना करेंगे और आपको बताएंगे इन दोनों मॉडल में कितना अंतर है। हीरो न्यू डेस्टिनी 125 मॉडल में कंपनी की तरफ से 124.6 सीसी का इंजन दिया गया है। इस इंजन को चालू करने पर आपको 9 bhp की पावर और 10 Nm का टार्क जनरेट होगा। इसमें CVT गियरबॉक्स दिया गया है। इस मॉडल में 5.3 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। जबकि HONDA Activa 125 मॉडल की बात करें तो कंपनी की तरफ से इसमें 124 सीसी का इंजन दिया गया है। इस इंजन को चालू करने पर आपको 8.19 का BHP power generate होगा, वहीं 10.4 Nm का टार्क जनरेट होगा। इस मॉडल में 5.3 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। हीरो न्यू डेस्टिनी 125 मॉडल का कुल वजन 115 किलो है और एक्टिवा 125 सीसी मॉडल की वजन भी 109 से 110 किलो के बीच में है। हीरो न्यू डेस्टिनी 125 मॉडल में आपको फ्रंट सस्पेंशन में टेलीस्कोपिक फोर्क मिलेगा, वही रियर सस्पेंशन में सिंगल कॉइल स्प्रिंग मिलेगा, जबकि फ्रंट ब्रेक में आपको ड्रम और डिस्क दोनों का ही ऑप्शन है, जबकि रियर ब्रेक में ड्रम दिया जाएगा। एक्टिवा 125 मॉडल की बात करें तो फ्रंट सस्पेंशन में आपको टेलीस्कोपिक फोर्क दिया जाएगा, वही रियर सस्पेंशन में सिंगल कॉइल स्प्रिंग दिया जाएगा। फ्रंट ब्रेक में डिस्क मिलेगा केवल और रियर ब्रेक में ड्रम मिलेगा। हीरो न्यू डेस्टिनी 125 मॉडल में आपको एलईडी डीआरएल और एलईडी प्रोजेक्टर वाला हेडलाइट दिया गया है।